नमस्कार, आप सभी का Jayam recipes यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। आज हम बनाएंगे तिल और गुड़ की मीठी पोली। बहुत आसानी से बनती है और इसके ऊपर अगर हम देसी घी लगाकर खाएं तो ये बहुत ही बढ़िया लगती है। तो चलिए बनाते हैं तिल और गुड़ की मीठी पोली। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर जो है आटा गूंद लिया है। तो थोड़ा सा तेल में हाथ डिप करेंगे, डुबोएंगे और आटे को हम थोड़ा सा निकालेंगे और जो है इतनी आटे की लोई जो है हमने तोड़ ली है। अभी हम इसे थोड़ा सा गोल गोल इस तरह से खांचे की तरह बनाएंगे और इसमें अभी हम डालेंगे तिल और गुड़ का मिश्रण। तो जितना तिल लिया है उतना ही गुड़, और अगर आप चाहें तो इसमें इलायची का पाउडर और थोड़ा सा चुटकी भर नमक आप डाल सकते हैं। नमक डालना चाहे तो डालें, वरना आप स्किप करें। तो इसे हम बंद कर देंगे। इसे अच्छी तरीके से बंद करना है, वरना जो है हम पोली को बेलते समय ये टूट सकती है। तो इसे अच्छी तरीके से बंद कर लिया है। अभी हम थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे, इसके बाद हम इसे बेलेंगे। तिल और गुड़ की पोली को बेलते समय बहुत ही हल्के हाथों से बेलना है। बिल्कुल हमें इसके ऊपर थोड़ा सा भी ज़ोर नहीं लगाना है। अगर हम ऐसा करते हैं तो पोली जो है वो किनारों से टूटने या फिर फटने लगेगी और फिर ये अच्छी नहीं बन पाएगी। तो इस तरह से पोली को हमने बेल लिया है। अभी हम इसे सेकेंगे। तो आप कोई भी तवे का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर जो है लोहे के तवे का इस्तेमाल किया है। इस पर बनी सिंपल रोटी हो, पराठा हो या फिर कोई मीठी पोली बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो जब भी आप इसके ऊपर पोली सेकने के लिए डालें तो इसके ऊपर तेल या फिर घी ज़रूर लगाएं। तो इसे दोनों तरफ से मध्यम आंच पर सेकते हुए हम इसे अच्छे से बना लेंगे। इस गुड़ की पोली को बनाते समय और एक बात का ध्यान रखें कि आप इसे ज़्यादा तेज़ आंच पर ना पकाएं, क्योंकि एक तो पोली फट सकती है या फिर जल सकती है। क्योंकि गुड़ डालने से और लोहे के तवे पर आप अगर पोली बना रहे हैं तो ये बहुत ही ध्यान देने वाली बात है। तो अभी पोली अच्छे तरीके से ये बन चुकी है। हम इसे गर्मा-गर्म खाएंगे और परोसेंगे। ये बहुत स्वादिष्ट लगती है। आप इसे कहीं सफ़र में भी ले जा सकते हैं। इसे बस ठंडा होने के बाद रैप करें। अगर आप कहीं इसे बाहर लेकर जा रहे हैं खाने के लिए तो इसे पहले अच्छी तरीके से ठंडा कर लें इन सारी पोलियों को, और हाँ, आप इसे पैक करके लेकर जा सकते हैं। ये दो से तीन दिनों तक अच्छे से रह सकती है। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नए हैं तो Jayam Recipes यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।